Hello students, our today's class 12th commerce accountancy chapter number 2 chapter name accounting for partnership firms fundamental topic manager commission and partner commission. तो आज हम पढ़ेंगे मैनेजर कमीशन और पार्टनर कमीशन के बारे में। मैनेजर कमीशन मैनेजर कमीशन क्या होता है? जब फर्म अपने मैनेजर को प्रॉफिट्स पे कोई कमीशन पे करती है तो इसको हम कैसे ट्रीट करेंगे? इसके लिए टू कंडीशंस होती हैं। सबसे पहली कंडीशन होती है हमारे पास on profits charging such commissions. अगर हमें ये कंडीशन दी हुई है कि बिफोर चार्जिंग सच कमीशन, तो इसके लिए हमें जितना भी प्रॉफिट है उसकी मल्टीप्लाई टेन बाई हंड्रेड करना है। जैसे कि हमारा प्रॉफिट बाईस हज़ार है तो टेन बाई हंड्रेड करके हम मैनेजर का कमीशन निकालेंगे, निकल जाएगा बाईस सौ। सेकेंड कंडीशन होती है on profits after charging such commission. अगर हमें आफ्टर चार्जिंग दिया हो तो हमें टेन बाई हंड्रेड नहीं करना है, यहाँ पे हमें ten by one hundred ten करना है। अगर हमें आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन दिया तो जितना प्रॉफिट है, जैसे कि बाईस हज़ार गुना में करना है दस बाई एक सौ दस, तो ये प्रॉफिट हो जाएगा हमारा दो हज़ार। तो ये हमारा क्वेश्चन है मैनेजर कमीशन का, इसे हम सॉल्व करेंगे। तो मैनेजर जो मैनेजर कमीशन है वो हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से चार्ज करेंगे, ना कि profit and loss appropriation account से। तो इसकी जो ट्रीटमेंट है हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में करेंगे। तो ये क्वेश्चन के थ्रू हम समझेंगे। A and B are partner sharing profit in the ratio three ratio two with capitals of five lakh and three lakh respectively. Interest on capital is agreed at six percent per annum. B is to be allowed an annual salary during sixty thousand. During the year 2016-17 the profits period to the calculation of interest on capital, but after charging B's salary amount to one lakh eighty thousand. A provision of 5% of the profit is to be made in respect of commissions to the manager. यहाँ पे हमें मैनेजर कमीशन के बारे में बताया गया है। Prepare profit and loss appropriation account showing the distribution of profit and profit and the partners capital account for the year ending March thirty one two thousand seventeen. तो यहाँ पे हमें डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट हम कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हमें प्रॉफिट दिया हुआ है, प्रॉफिट दिया हुआ है लेकिन बी की सैलरी है वो इसमें से काटी हुई है, तो इसे हम दोबारा से ऐड करेंगे तो हमारा टोटल प्रॉफिट कितना निकल जाएगा। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का बैलेंस हम यहाँ निकालेंगे पहले बी की सैलरी को ऐड करके। 180 हमें दिया हुआ है, बी की सैलरी हमारे पास 60,000, तो दोनों को टोटल किया तो आ गया 2,40,000। तो अब हमें इसमें से देना है कमीशन, 2,40,000 पे 5% देना है हमें मैनेजर को कमीशन। तो इसमें हमें कहा गया है कि कमीशन हमें कैसे पे करना है, Prior to the calculation amount a provision of five percent profit to be made in respect of the manager commission. यहाँ पे हमें कुछ नहीं कहा गया है तो हम सीधा ही पे करेंगे, बिफोर चार्जिंग वाली कंडीशन लेंगे। तो five percent of two lakh forty thousand ये हमारा आ जाएगा बारह हज़ार। तो अब ये जो प्रॉफिट है ये हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे, ये हमारा दो लाख अट्ठाईस हज़ार। अगर हमें मैनेजर कमीशन के बारे में कुछ नहीं दिया होता हम सीधा यही प्रॉफिट ट्रांसफ़र कर दे एक लाख अस्सी हज़ार वाला, लेकिन यहाँ पे हमें सैलरी को ऐड करके हमारा ये प्रॉफिट आया है, तो ये प्रॉफिट हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हमें प्रिपेयर करना है profit and loss account appropriation account. तो यहाँ पे हमारा बैलेंस कितना है, ये हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का बैलेंस है, यहाँ पे ट्रांसफ़र करेंगे दो लाख अट्ठाईस हज़ार। इस साइड हमें वही salary, interest on capital, reserve ये ट्रांसफ़र करने होते हैं। तो सैलरी साठ हज़ार है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इनकी कैपिटल पे इंटरेस्ट सिक्स परसेंट लगेगा, तो जितनी कैपिटल है उस पर सिक्स परसेंट, दोनों का अड़तालीस हज़ार, और जो बचा वो हम इनके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे। In the ratio of profit sharing ratio है थ्री रेशियो टू, तो थ्री रेशियो टू में हम एक लाख बीस हज़ार को ट्रांसफ़र कर देंगे। आगे हम प्रिपेयर करें partners capital account. Partners capital account में हम सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस, जो इतने इनकी कैपिटल पाँच लाख और तीन लाख, उसके बाद में जितनी सैलरी किसे दी है ओनली बी को दी है तो बी के अकाउंट में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दोनों का ये यहाँ पे चार्ज करेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे, और profit and loss appropriation account का जितना इनका शेयर है वो यहाँ ट्रांसफ़र करेंगे। तो ड्रॉविंग्स और इंटरेस्ट और ड्रॉविंग हमें दिया हुआ नहीं है तो सीधा हमारा बैलेंस आ जाएगा पार्टनर्स कैपिटल का। तो ये हमारा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट प्रिपेयर हो गया। तो सेकंड कंडीशन है हमारे पास पार्टनर्स कमीशन। अब जो पार्टनर कमीशन है, जब हम पार्टनर्स को कमीशन पे करते हैं तो उसको कैसे ट्रीट करेंगे। तो जब हमने मैनेजर को पे किया था वो तो हमने चार्ज किया था प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से, लेकिन जब हम पार्टनर्स को पे करेंगे तो उसकी ट्रीटमेंट हम profit and loss appropriation account में करेंगे, ठीक है। क्योंकि जो पार्टनर्स, पार्टनर्स कमीशन है वो प्रॉफिट पे हमारा चार्ज नहीं होता, वो एप्रोप्रिएशन होता है प्रॉफिट्स का। लेकिन जो प्रॉफिट मैनेजर का कमीशन होता है वो लाभों पर प्रभार होता है, लाभों का नियोजन नहीं, तो लाभों पर प्रभार है, इसलिए हमने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से चार्ज किया था। और मैं पार्टनर्स कमीशन को profit and loss appropriation account में करेंगे। जैसे कि हम देखते हैं A and B are partners in a firm, A is in salary to a salary of पंद्रह हज़ार, ए को मिल रही है पंद्रह हज़ार पर मंथ, तो एक साल की हो जाएगी इसकी एक लाख अस्सी हज़ार। And commission of ten percent, A को कमीशन भी मिल रहा है किस पे मिल रहा है? Net profit before charging any commission. Net profit हमें जो है उस पर मिल रहा है, इसको ten percent. B is entitled to a commission of ten percent net after charge. यहाँ दोनों कमीशन, दोनों कंडीशन दी हुई है, ए तो बिफोर चार्जिंग और बी है after charging. Net profit for the year ended thirty first March two thousand eighteen was four lakh forty thousand. You are required to show the distribution. अब हमें प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट करना है। अगर हमें यहाँ पे मैनेजर का कमीशन दिया होता हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से ट्रीट करते। अब हम यहाँ profit and loss appropriation account तैयार करेंगे। हमें प्रॉफिट दिया चार लाख चालीस हज़ार, ये हमने लिख दिया इसकी क्रेडिट साइड। सैलरी कितनी है पंद्रह हज़ार के हिसाब से एक साल की एक लाख अस्सी हज़ार। कमीशन ए को मिल रहा है बिफोर चार्जिंग, तो सीधा हम चार लाख चालीस हज़ार टेन बाई हंड्रेड कर देंगे, चालीस हज़ार। बी को मिल रहा है आफ्टर चार्जिंग। आफ्टर चार्जिंग में क्या कंडीशन थी कि हमें ten by one hundred ten करना है, तो इसका होगा चालीस हज़ार। ये प्रॉफिट है, इनका ट्रांसफर कर देंगे। ये हमारा profit and loss appropriation account तैयार हो गया पार्टनर कमीशन की कंडीशन का। थैंक्स।